Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव। आप सबको पता है 15 जनवरी को है मकर संक्रांति का बहुत ही विशेष सा, बहुत ही सुंदर सा दिन। आपको करना मात्र है एक उपाय जो कि आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना है जो बहुत दिनों से अधूरी है। आप परेशान हो कि आपकी वो कामना पूरी नहीं हो रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरुजी की कथा सुन करके और समझ करके आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। बस आपको लेना होगा पांच बेलपत्र और पूजा वाली इत्र। छोटा सा उपाय करना है। कौन सा है वो उपाय आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको करना होगा एक छोटा सा काम, और वो है वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है बेलपत्र, आपको लेना होगा। इस तरीके से बेलपत्र, कितनी बेलपत्र लोगे? पांच बेलपत्र गिनकर लेना। बहुत प्यारी सी, बहुत सुंदर सी, कहीं से कटी फटी हुई ना हो, ठीक है। पांच बेलपत्र लेना और साथ ही साथ आपको लेना होगा इस तरीके से इत्र। ठीक है, अब देखो इस उपाय को आपको कैसे करना है। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा बेलपत्र। तो बेलपत्र की ये जो डंडी आपको दिख रही है लास्ट वाली, इस लास्ट वाली डंडी पर ही सिर्फ ये नीचे की डंडी पे आपको लगाना होगा इत्र को। पांच की पांचों बेलपत्र पर नीचे की डंडी पे आपको इत्र लगाना, ठीक है। और इस पांच की पांचों बेलपत्र को लेके आपके पास में दो ऑप्शन है, या तो चले जाओ बेलपेड़ के नीचे या फिर चले जाओ महादेव के शिवलिंग के पास। ठीक है, मैं मान रहा हूं कि आप लेके गए हो महादेव के शिवलिंग के पास पांच के पांचों बेलपत्र को लेकर गए। फेस रखना उत्तर दिशा यानी नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। अब आपके पास जो पांच बेलपत्र है उसको एक एक करके महादेव के शिवलिंग के ऊपर ही समर्पित करनी है और कहीं समर्पित नहीं करना है, ठीक है। डंडी हो जाएगी माता अशोक सुंदरी की तरह पत्ती होगी, वो होगी आपकी तरफ। अब यहां पर आपको एक एक करके नाम बोलना होगा। जैसे जो पहली बेलपत्र आप समर्पित करोगे महादेव की शिवलिंग के ऊपर, वो महादेव का ही नाम लेके यानी भगवान शंकर का स्मरण करते हुए समर्पित करना है, ठीक है। जो दूसरी बेलपत्र आप समर्पित करोगे वो भगवान गणेश का नाम लेकर के दूसरी बेलपत्र समर्पित कर दोगे, ठीक है। दूसरी बेलपत्र समर्पित हो गई। अब जो तीसरी बेलपत्र समर्पित करोगे वो माता जगत जननी मां दुर्गा के नाम की तीसरी बेलपत्र समर्पित करना, ठीक है। जो चौथी बेलपत्र समर्पित करोगे वो भगवान विष्णु के नाम से शिवलिंग के ऊपर समर्पित करोगे और जो पांचवीं बेलपत्र होगी उसको आप समर्पित करोगे भगवान सूर्य के नाम की। किसके नाम की? भगवान सूर्यदेव के नाम की, ठीक है। ये पांच देवता का नाम लेकर के पांच बेलपत्र, जो भी व्यक्ति अपनी कामना करते हुए उस बेलपत्र पर अपना हाथ रखकर अपनी कामना बोलता है, उसके जीवन में जो भी ग्रह क्लेश होते हैं, जो भी ग्रह परेशान करते हैं, जीवन के जो भी कष्ट होते हैं, वो धीरे धीरे करके खत्म हो जाते हैं।
जो मैंने आपको पांच नाम लिए हैं ना, अगर आपने मेरी बात ध्यान से सुनी होगी तो ये कौन से देवता माने जाते हैं? यही होते हैं आपके शिव पंचायत। कौन होते हैं शिव पंचायत? तो जो भी व्यक्ति शिव पंचायत का नाम लेके पांच बेलपत्र पर इत्र डंडी में लगाकर चढ़ा देता है, उसकी सारी इच्छाएं पूरी जरूर होती हैं। मैंने तो कोशिश की है अपनी तरफ से बहुत अच्छे से आपको समझाने की। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, क्योंकि बहुत मेहनत से गुरुजी का ये उपाय आपके लिए लाता हूं। कुछ पूछना हो, समझ में नहीं आया हो तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। आप जो भी लोग आवाज पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव।